Something is coming. Something even they're afraid of.
The new empire का नया ट्रेलर हम लोगों को Monster Verse के उस नए टेरर से इंट्रोड्यूस करवाता है, जिसे कहा जाता है Skar King, एक जाइगेंटिक एंशिएंट एप जो बहुत ही ज़्यादा इंटेलिजेंट है, डेडलीस्ट है और अब तक दिखाए गए सारे टाइटन्स में से सबसे ज़्यादा ईवल है। ट्रेलर में दिखाया गया है एक शॉट में हम लोग देख सकते हैं कि स्कार बस कुछ ही सेकंड्स के अंदर Kong को ओवर पावर करके वेपनलेस करता है, जिसे देखकर हम लोग को इतना तो पता चल ही जाता है कि स्कार इस यूनिवर्स के सबसे पावरफुल अल्फा टाइटन से फाइट करने के लिए वो पूरी तरीके से केपेबल है। और ऐसा हो भी क्यों ना, उसके पास हजारों सालों का एक्सपीरियंस है। उसने दुनिया के सबसे बड़े एम्पायर्स को बनते हुए और खत्म होते हुए देखा है। उसने वो टाइटन वॉर भी देखा है जिससे अर्थ के दो पावरफुल स्पीसीज खत्म होने वाले थे। और क्या पता शायद स्कार ने ही उस बैटल को स्टार्ट किया था। इस बात में कोई डाउट नहीं है कि स्कार एक अल्फा टाइटन है और वो फिजिकली बहुत स्ट्रांग है, लेकिन मेरे ख्याल से वो मेंटली और भी ज्यादा स्ट्रांग है। वो अपने आसपास के मॉन्स्टर्स को मैनिपुलेट कर सकता है और फिर उन्हें कंट्रोल कर कर उस आर्मी का चार्ज अपने हाथों में ले सकता है। लेकिन हाँ, अगर कोई उसके ऑर्डर्स को डिसोबे करता है तो स्कार उसे इस तरीके से खत्म करता है कि दूसरी बार कोई ऐसा करने की जरूरत भी नहीं करता। और इसी तरीके से वो टाइटनस कॉन्ग्स के एक एंटायर स्पीसीज को अपना नौकर बनाकर रखा है, जिसमें से कुछ उससे डरते हैं और कुछ उसे सपोर्ट करते हैं। लेकिन इन दोनों में ही एक चीज कॉमन है, वो सब के सब स्कार के कंट्रोल में है। और इन्हीं कॉन्ग्स को लेकर स्कार इस शहर को तैयार करता है जहाँ पे कॉन्ग्स स्कार के प्लान को एग्जीक्यूट करने के लिए उसके ऑर्डर्स को फॉलो कर रहे हैं। और इनमें से जो अच्छे काम करते हैं उन्हें मिलता है रिवॉर्ड्स और हायर पोजीशन। और ऐसा ही कुछ हम लोग उस ट्रेलर में भी देखते हैं जहाँ पे कुछ कॉन्ग्स उसके सामने झुक रहे हैं और कुछ वॉर क्राई कर रहे हैं। तो ऐसे ही स्कार अपने ग्रुप में एक हायरार्की को सेट करता है जो हम लोग रियल लाइफ एनिमल्स में भी देख सकते हैं, जैसे कि एप्स जो हमेशा एक ग्रुप में रहते हैं और वो हर एक थ्रेट्स को यूनाइटेड होकर एलिमिनेट करते हैं। और ऐसा ही कुछ हम लोग हाइनास में भी देख सकते हैं जो हमेशा अपने ग्रुप के सबसे एजेड लेकिन पावरफुल पर्सन को अपना लीडर मानते हैं। और एक अच्छे एम्परर के पास ये दो कैरेक्टरिस्टिक्स हमेशा होते हैं, जिनमें से पहला है अपने ग्रुप को कंट्रोल करना और दूसरा है एक्सपीरियंस्ड होना। और वहीं एक टाइटन के सोसाइटी को चलाने के लिए भी उसी लेवल का डोमिनेशन जरूरी होता है जो Skar King के पास है। वो सिर्फ इस स्पीसीज का ही नहीं, वो हॉलो अर्थ का टॉप डॉग है। वो हमेशा एक Kong के ग्रुप को अपने साथ रखता है जो उसके बॉडीगार्ड्स की तरह काम करते हैं। लेकिन अगर गौर से देखा जाए तो फिर इनका रिलेशन इससे भी गहरा है। असल में ये एपेक्स टाइटन्स किलर्स का एक टीम है और स्कार के लिए ये उसके राइट हैंड मैन्स हैं जो Kong के इस एंटायर स्पीसीज को लाइन में रखने का काम करते हैं। और स्कार के लिए ये है उसके एलाइज, दोस्त, जिन्हें स्कार सबसे ज्यादा ट्रस्ट करता है। और ये लोग भी स्कार के लिए हमेशा मरने या फिर मारने के लिए रेडी रहते हैं। स्कार इनको हमेशा अपने थ्रोन के करीब रखता है क्योंकि ये लोग स्कार के किंगडम को मेंटेन रखते हैं, स्कार के ऑर्डर्स को उसके किंगडम में स्प्रेड करते हैं, रिसोर्सेज को कंट्रोल करते हैं, झगड़े को सेटल करते हैं और तो और ये नेक्स्ट जनरेशन को भी तैयार करने का काम करते हैं।
और इन्हीं रीजन से ये लोग स्कार को ब्लाइंडली फॉलो करते हैं और ऐसा ही कुछ हम लोग हाइनास में भी देख सकते हैं, जो ग्रुप के लीडर्स के साथ होते हैं, उनके फूड्स और रिसोर्सेस ग्रुप के दूसरे मेंबर से ज़्यादा होता है। और इसी रीजन से स्कार अपने ग्रुप में इतना ज़्यादा फ़ेमस है। वो मास इंप्रेशन और स्लेवरी का एक परफेक्ट सिस्टम है, जो एक हिसाब से ह्यूमैनिटीज को भी रिफ्लेक्ट करता है। वैसे फ़िल्म के डायरेक्टर ने भी कहा है कि वो स्कार के थ्रू ह्यूमंस के सबसे क्रूएल इंटेंशंस को दिखाने वाले हैं और इस थ्योरी के हिसाब से ये सच होते हुए दिख रहा है। स्कार इस ग्रुप का लीडर है और उसके इस ग्रुप के लिए सबसे इंपॉर्टेंट है पीस को मेंटेन रखना। चाहे किसी को डराना हो या फिर किसी को मारना हो, लेकिन स्कार के किंगडम में पीस मेंटेन रहना चाहिए। स्कार के अलाइज दूसरे Kong से साइज़ में बड़े हैं और पावरफुल भी, और उन्हें किसी का भी परवाह नहीं है, चाहे सामने Kong हो या फिर king of the monster Godzilla. हम लोगों के पास इनके नाम तो नहीं है, लेकिन इस फ़िल्म में ये लोग बहुत ही इंपॉर्टेंट रोल प्ले करने वाले हैं, क्योंकि इस फ़िल्म के सेकंड ट्रेलर में हम लोग इन्हें बहुत बार देख सकते हैं और इन्हीं में से एक सूको को कैप्चर करने के लिए उसके पीछे जाता है। वैसे सूको स्कार का ही हाफ़ ब्रीड सन है जो उस कैप्टिविटी से भाग चुका है और स्कार अभी अपने एलाइज में से किसी को भेजता है ताकि वो सूको को वापस ला सके। वैसे अगर स्कार के किंगडम में से कोई स्कार के अगेंस्ट जाता है तो फिर ये तीनों मिलकर उसे मारते हैं, उसे ह्यूमिलिएट करते हैं और फाइनली उसे मार डालते हैं। लेकिन एप्स एक दूसरे को नहीं मारते तो इस काम को करने के लिए उन्होंने अपने पास रखा है हॉलो अर्थ का सबसे पावरफुल टाइटन शीमो। वो उस रेबल Kong को बुरी तरीके से बीट डाउन करने के बाद उसे शीमो के सामने फेंक देते हैं और इसी तरीके से वो शीमो को पालते हैं या फिर खिलाते हैं। और इसी तरीके से स्कार अपने किंगडम के अंदर किसी भी रेवोल्यूशन के स्टार्ट होते ही उसे खत्म कर देता है। स्कार के पास स्पाइस भी हैं जो उसे उसके वर्दी ओपोनेंट्स या फिर दूसरे अल्फ़ा टाइटन्स के बारे में खबर देते हैं और उसके स्पाइस सरफेस वर्ल्ड और हॉलो अर्थ दोनों में ही एग्जिस्ट करते हैं। स्कार के भरोसे के लोग उसे डिफेंस भी कर सकते हैं और वो स्कार के थ्रेट्स को टेक डाउन करने के लिए आगे भी बढ़ सकते हैं, चाहे उनके सामने Kong हो या फिर गॉडजिला, उन्हें इससे कोई फर्क नहीं पड़ता। स्कार के एलाइज ट्रेंड हैं और बैटल के टाइम पर उसे सपोर्ट भी करते हैं। तो ये देखना भी इंटरेस्टिंग होगा कि Kong किस तरीके से इस ग्रुप का लीडर बनता है और इस ग्रुप को एक ब्राइटर फ्यूचर की तरफ़ गाइड करता है स्कार के बिना, क्योंकि अगर वो रहेगा तो फिर इन्हें कभी भी फ्रीडम नहीं मिल सकता। तो हाँ, इस कहानी में ये ग्रुप बहुत ही इंपॉर्टेंट रोल प्ले करने वाला है, क्योंकि इनमें से कुछ जासूस हैं, कुछ एनफोर्समेंट हैं, कुछ बॉडीगार्ड्स हैं, कुछ एलाइज हैं, कुछ असिस्टेंस भी प्रोवाइड करेंगे और कुछ स्कार के दोस्त भी हैं। दोस्त जो स्कार को सपोर्ट करते हैं और वो अपने मास्टर के लिए जान भी दे सकते हैं। लेकिन ये ग्रुप कितना भी बड़ा हो, कितना भी पावरफुल क्यों ना हो, अपने एपेक्स टाइटन्स का कोई मैच नहीं है। And that's the video guys. Video कैसा लगा comment में ज़रूर बताना और मिलते हैं आपसे अगले वीडियो में। Till then take care and peace out.